नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी को पुत्रदा एकादशी कहा जाता है। इस दिन भगवान विष्णु की श्रद्धापूर्वक पूजा की जाती है। भक्तिपूर्वक इस व्रत को करने से सभी कामनाओं की पूर्ति होती है। सनातन प्राप्ति की इच्छा रखने वालों को यह व्रत अवश्य रखना चाहिए। एक बार धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण को नमस्कार करते हुए श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी के बारे में जानने की इच्छा प्रकट की। इस पर भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे धर्मराज युधिष्ठिर, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी में आने वाली एकादशी को पुत्रदा एकादशी कहते हैं। इसके बारे में मैं आपको एक कथा सुनाता हूँ। एक समय की बात है, द्वापर युग के आरंभ में एक बहुत ही महान राजा महिष्मती राज्य पर राज किया करते थे। वे धर्म का पालन किया करते थे और बहुत प्रतापी थे, परंतु इतना बड़ा राज्य होने के बाद भी वह सुखी नहीं थे, क्योंकि उनके पास कोई संतान नहीं थी। संतान प्राप्त करने के लिए उन्होंने बहुत से दान पुण्य किए, परंतु उन्हें संतान प्राप्ति नहीं हुई। वृद्धावस्था आते देख उन्होंने अपने राज्य के विद्वान ब्राह्मणों को बुलाकर कहा कि इस जन्म में मैंने कभी कोई पाप नहीं किया, अपनी प्रजा को अपने पुत्र के समान पाला है। मैंने कभी किसी की धरोहर नहीं छीनी, कभी भी अपनी प्रजा में भेदभाव नहीं किया, परंतु इतना सब करते हुए भी मेरे पास संतान नहीं है। इस कारण से मैं बहुत दुखी हूँ। राज्य की समस्या का निवारण करने के लिए वे सभी वनों में जाकर विद्वानों और तपस्वियों से मिलकर किसी महान ज्ञानी तपस्वी की तलाश में लग गए। इसी तरह एक दिन वे लोमश ऋषि के आश्रम पहुँचे, जो बहुत बड़े ज्ञानी थे। उनकी आयु इतनी अधिक थी कि एक कल्प व्यतीत होने पर उनका एक रोम गिरता था। लोमश ऋषि को प्रणाम करके सभी उनके सामने जाकर बैठ गए। इस पर ऋषि ने पूछा कि आप लोगों की क्या समस्या है, आप मुझे बताइए, मैं उसका निवारण करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो वे सभी बोले, हे महर्षि, महिष्मती राज्य के राजा बहुत ही धर्म का पालन करने वाले प्रतापी राजा हैं, किंतु हर उपाय करने के बाद भी उनके पास संतान नहीं है। अपने राजा का दुख देखकर हम सभी बहुत दुखी हैं, कृपया इस समस्या का निवारण कीजिए। हे प्रतिनिधियों, आपके राजा अपने पूर्व जन्म में निर्धन वैश्य थे। निधन होने के कारण उन्होंने बहुत बुरे कर्म किए थे। एक बार की बात है, वे दो दिनों से भूखे प्यासे थे। वह एक जलाशय के पास पानी पीने जा रहे थे। वहीं पर एक गाय जल पी रही थी। वहां से उस गाय को हटाकर वे स्वयं जल पीने लगे। इसी पाप के कारण इस जन्म में उनके पास संतान नहीं है।
किंतु पूर्व जन्म में एकादशी के दिन भूखा रहने से वे राजा बन गए और प्यासी गाय को पानी पीते वक्त हटाने से उन्हें संतानहीन होने का दुख सहना पड़ रहा है। यह सुनकर सभी ने कहा, महर्षि, कृपया इस पाप को नष्ट करने का कोई उपाय बताइए। फिर लोमश ऋषि ने कहा, श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी पुत्रदा एकादशी को व्रत रखने से और रात को जागरण करने से अवश्य ही पुत्र की प्राप्ति होगी। लोमश ऋषि से उपाय जानने के बाद सभी व्यक्ति नगर को वापस लौट आए और राजा सहित पुत्रदा एकादशी आने पर सभी ने व्रत रखा और रात भर जागरण किया। इसके बाद द्वादशी के दिन उन्हें इस पुण्य के फल के रूप में रानी ने एक तेजस्वी पुत्र को जन्म दिया। अंत में भगवान श्री कृष्ण ने धर्मराज युधिष्ठिर से कहा, हे राजन, इस व्रत की कथा को कहने या सुनने मात्र से ही वाजपेय यज्ञ का फल मिलता है और मनुष्य सभी पापों से मुक्त हो जाता है तथा इस लोक में संतान सुख भोग कर स्वर्ग लोक को प्राप्त होता है। धन्यवाद।